नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं नॉलेज बज़ और आज के वीडियो में हम बात करेंगे रेल्वे और भी एंटी पीसी 28 दिसम्बर के सिफ्ट टू के सभी इंपॉर्टेंट कोशन जीए के जेनरल अवर्णेंस के सभी इंपॉर्टेंट कोशन को हम देखेंगे और सभ इस टॉपिक पर आपको वीडियो प्रोवाइड करने की कोशिस करेंगे तो चलिए शुरू करते हो और इस वीडियो में मैं बता दू कि असी कोशन हम देखेंगे कुल मिला के 28 दिसमबर 2020 के रेल्वे एंटी पीसी के तो यह सभी कोशन आपको जानना बहुत जरूरी है क्यो जीए के सभी इंपोर्टेंट कोशन तो हमारे सामने जो पहला कोशन है पहला कोशन आपसे पूछा गया है कि भारत द्वारा सुरू किया गया पहला संचार उपगरह का नाम क्या है देखेगा ध्यान से एपल एपल का फुल फॉर्म भी आगे जाकर पूछा जा सकता है तो जालियाओलाबाग हत्याकांड कब हुआ ता तो जालियाओलाबाग हत्याकांड हुआ था 13 अपरेल 19-19 को उसके बाद देखेगा जालियाओलाबाग के समय वायसराय कौन थे लौडड चैम्स फॉड देखे इन दोनों कोशन में से 2 और 3 में से कोई एक ही पूछा गया था सायद मुझे जहां तक लगता हैं आगे देखेगा कोसर नमर चार अर्धिसास्त्र में नॉबल पुरुसकार पाने वाले पहले भारतिये का नाम क्या था तो पहले भारतिये कौन थे अम्रेज सिंद्ध ठीक है इस कोसर का इंसर यही होगा आगे देखेगा फॉर्टेलाइजर उरुरक क्रांती किस से संबंधी थे तो उसका संबंध है पिंक के क्रांती से पिंक के रिवुलेशन से यह आप से पुछा गया था गुलाभी क्रांती से आगे देखेगा फिल्म फियर पुरुसकार किस फिल्म को दिया गया तो आप लोग को पता होगा कि गली बॉय को टेर प्रणवीर सिन और आलिया भर्ट इस्टार कास्ट में थे आगे दिखेगा सविधान सभा का स्टार्ट किस ने किया था मतलब विचार किसके मन में आया था यह दियान देजिएगा अप्शन में होगा तो उनको लगाईएगा और अगर पूछा जाएगा उद्देशिका किसन सभिधान सभा के 11 दिसंबर 1946 को दूसरी बैठक होई जिसके अस्थाई अधिक से बनाया गया राजेंदर परसाद गुम और 13 दिसंबर 1946 को तीसरी बैठक होई जिसमें उद्देशिका पारित की गई और वहां से सभिधान बनाने का जो काम था ना प्रोसेस था वो स्टार्ण दिसंबर 1946 को अधिस्तिका पारित की था वह भारत के प्रधान मंत्री उस समय के नहरू जी थे मध्यपर्देश के राजय पाल कौन है तो मध्यपर राजय पाल अभी अत्रिक्त कार्यवार तिया गया है क्योंकि जो राजय पाल पहले था उनका भीहांत हो गया उ फर्मूला क्या होता है तो है भी वॉटा का फार्मूला होता है डी ट्यू ओ आगे देखिएगा आप राश्ट्रयूक्त राश्ट्र का मुख्याले कहा पर नियॉयर्क शोटी में जो की अमेरिका में उसके बाद भारत की 11 को संदेखेगा भारत की राश्ट्रिया की गन्ना पहले इसले का मोपाल मोपाल मोपाला मोपाला विद्रोक कब हुआ था तो 1921 और 1922 में हुआ था थे था था हाड और को सी आउस फेल्जिस्स लार्जेश्ट ऑईलेंड लार्जेस्ट ऑईलेंड कौन है ग्रीनरइड चाटा लार्जेस्ट ऑईलेंड तो यह बहुत पुछा गया और Pres Nous Sierra City को अंगेजम दिekkर है क्या लिखा हुआ है शुर्या कस जो है देख लीजेगा ये नाम मैं बोल नहीं को रहा हूं आप देख लिएगा ही एंसर होगा ठीक ना पाई का कॉन सा रोग होता है तो जो हडीन खांने हमारी होती है तला है कैलसियम की यह है वह हमारे बॉडी मैं उसके बाद آپ से पुछा गया ना है उसके मैं बता दो उसके बाद क्या पूछा गया उसके बाद आप से पूछा गया कि स्केलर क्वेंटिटी एंड वैक्टर क्वेंटिटी क्या होता है तो मास जो है ना स्केलर क्वेंटिटी और वैक्टर क्वेंटिटी यह आगे दिखेगा मास से खोन का संचार होता है वो तीन पार्ट से होता है इस पर एक कोशन पुछा गया था हाट लंग्स और अत्री तो यह कोशन इम्फोंटेंट है आगे देखेंगा वोईल्स लोग का संबंद में यहां बता देता हुआ वोईल्स लो के बारे में गट्रीज अविट इनवसली विशे इनवसली इनवसली विट वाल्यूम at constant temperature यह आपको याद रखना होगा P V equal to K जहाँ पर K क्या हो जाएगा constant हो जाएगा मतलब है यहाँ पर क्या होगा P inversely proportional to volume होगा ठीक है ना P inversely proportional to क्या होगा क्या होगा यह आपको याद रखना है मतलब P मतलब pressure हो जाएगा V मतलब volume हो जाएगा आगे पुछा गया है कि what is the Gay-Luscus law यह देखेगा यही question पुछा गया था तो this law was formulated by french chemistry Joseph Gay-Luscus 1808 में इसको format किया गया था और इसका जो relation हो क्या है पी directly proportional to pressure directly proportional to temperature और यहां पर यहां पर देख लिए जगा पी अपन में टी इक्वल टू में वह constant होता है तो इसी चीज़ का इन्होंने 1808 में खोज किया था तो यह question बना था एक्जाम में आगे देखेगा क्लोरीन position पुछा गया तो क्लोरीन का जो position होता वह 17 होता है और क्लोर पुछा गया था तो इसके बारे में सब कुछ मैं बता देता हूं यह पार्ट फोर ए में आता है 42 सभिधान संसोधन 1976 में से एड किया गया था और जो fundamental duty है भी वह कितने है 11 11 fundamental duty है 51 आर्टिकल में इसके बारे में दिया गया तो यह 51 के बारे में सायद पूछा गया था तो इनमें से आप कुछ भी पूछा जा सकता है तो सभी कुछ आपको याद रखना है आगे देखेगा नोकिया के CEO कौन है तो नोकिया के CEO अभी कौन है आगे देखें बाफ्टा का प्रेसिडेंट पूछा गया आप तो बाफ्टा का प्रेसिडेंट का नाम है जो एक इंडियन है कृष्णा के कृष्णे नेडू मजूमदार ठीक ना बाफ्टा के प्रेसिडेंट है यह उसके बाद UNDP और UNSC के हेटक्वार्टर के बारे में पॉल और मिलीग्रोम आगे देखेंगे रोबर्ट बी विलियम विल्सन आगे देखें इन आइउ का फुल फॉर्म पुछा गया आप से एन आइउ का फुल फॉर्म क्या होता है नेट वर्क इंटर फैस यूनिट आगे पुछा गया भाभा अटोमिक रिशर्च सेंटर आगे दिखेगा राहुल गांधी का consistency मतलब कहां के सांसद है तो वाइनाड वाइनाड के रिला के सांसद है इससे पहले राय अमेठी के थे क्योंकि सास भी कभी बहु में जो काम करती थी क्या नाम था मुझे नाम नहीं याद आ रहा रहा था राहुल गांधी को आगे इस्मृति इरानी उनका नाम है आगे दिखेगा यह कहां की करेंसी है यह भी कोशन पूछा गया पिनाका मिसाहिल के बारे में पूछा गया था कौ इसमें समुंद्र है नहीं लैंड लॉग कंट्री एक भी समुंद्र नहीं है यहाँ पर उसके बास सेरी कल्चर के बारे में पूछा गया तो यह सिल्क फार्मिंग के लिए होता है रेसम सिल्क के लिए होता है आगे दिखेगा अमाउंट ऑफ सब्स्टांस है मेजर इन ओं ये भी एकोशन पूछा गया कि amount of substance को किस में मिजर किया जाता है तो मोल में मिजर किया जाता है 49 parallel line कहां पे तो USA and Canada में ये भी एकोशन पूछा गया नेट नेशनल प्रोड़क्ट NNP का फुल फॉर्म पूछा गया तो सभी को पता है कि NNP का फुल फॉर्म क्या होता है ये कोशन पूछा गया ये कुछन रिपीट किया जाएगा मुझे जहां तक है ठीक है आगे दिखिएगा रहाइन होता होता जहां से निकलता है उसको क्या बताऊंते हैं आउटर पार्थ होता चमकता है इसकोव चमकने हैं लेकिThis थमकने इस तो चमर ले शपूर्म के अब आपलोगों को सबन्द के साहसे अब लगता हो गए कि कैसे वो गए तो अलग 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 सब्सक्राइब मुझे जहां जहां से मिला अब उपच्छों को याद नहीं रहता है कि कौन-कौन से पूछे गए है सकते हैं मैंने को दिख यहां से इक दो को शी कोशन wanna दो बार लिक दिया और कुछ अबहुंझ को सब्सक्राइब ने बताई यहां से सब्सक्रीख यरने को भी आद किया बता दू है न। को दिख रहा है यह हंड़ेट पर्सेंट रियल को सन आपको रेलवे एंटीप से की एक्जाम में पूचे गया आप किसी भी चैनल पर देख लिए यूटूब का आपको यही को सन आपको मिलने वाल है मैंने हर एक पॉसिवल को सन आपके सामने रखा है इसलिए नंबर आप मेर पुरुवादक कौन है सिव कुमार सर्मा यह भी को सन मुझे पता चला कि पूछा गया सायद है इसलिए मैंने रख दिया इसको सन को लाइफ एक्जिस्ट इन बायो स्पेर यह भी को सन मुझे कहीं से दिखा था बट इन दोनों को सन के बारे में मैं स्योर नियू तो यह दो उसके बाद एक कोशन पूछा गया गोल गुंबज के बारे में पूछा गया गोल गुंबज के बारे में पूछा गया तो इसका निर्मान कौन करवाया था मुहमद आदिल सहा ने करवाया था इसका निर्मान कहां पे है तो विजवारा करनाटका में यही कोशन पूछा गय यहां तक बताया था अब यह कोशन भी एड किया है मैंने तो यहां देखें माइक्रोसोफ्ट का सीओ कौन है तो सत्य नाडिला यह भी पूछा गया टीयर गैस क्या होता है तो टीयर गैस देखिएगा क्लोरो benzenmol देख लीजेगा क्या लिखा है नित्रीट ठीक है यह एंसर हो जाएगा अभी मैं बोलने पा रहा हूं आप देख लीजेगा मैं जल्दी मैं इसको बोल रहा हूं एक साथ लिका हुआ है ठीक है आगे दिखें का पी-H the P-H value of lemon निम्भु का पी-H value कितना होता है त पहले तिर्थकर कौन थे रिशब देव जैन धर्म के पहले तिर्थकर के बारे में पूछा गया मैक्सिमम सीट इन लोग सभा यह कोशन पूछा गया 552 होता है उसके बाद यह मुझे लगता है कि सब्सक्राइब और प्राथना प्राथना सभा का सापना के कब हुआ था तो अ इसाट यहां बना दिए हो सकता है रिपीटे आपको मिले और कुछ को सकता है मैंने एक्स्ट्रा भी रखे उससे मिलते ज्वेलते को इसलिए को ज्यादे दिख रहा है बट जो को सनुन बता है वह हंडरेट पर सेंवीन को सने और इस तरह की वीडियो आपको डेली मिलता रह सब्सक्राइब करने का कोशिश कीजिए कि आपके रेलवे एंटी पीसी का जो स्टेज वन का इस जाम है बिल्कुल आसानी से निकाल सके तो चलिए ठीक है इस वीडियो में फिलाल इतना ही इसके अलावा किसी और टॉपिक पर आप लोग वीडियो चाहिए होगा तो मुझे कम परियो में फिर्से मिलते हैं थाइंक्यू